बदलापुर यौन उत्पीड़न के आरोपी अक्षय शिंदे ने पुलिस पर की फायरिंग, गोली लगने से मारा गया। बदलापुर कस्बे के एक स्कूल में दो लड़कियों के साथ यौन उत्पीड़न के आरोपी अक्षय शिंदे को पुलिस ने गोली मार दी। महाराष्ट्र के ठाणे ज़िले के बदलापुर कस्बे के एक स्कूल में दो लड़कियों के साथ यौन उत्पीड़न के आरोपी अक्षय शिंदे को पुलिस ने उस समय गोली मार दी जब एक अधिकारी की रिवॉल्वर छीनकर उन पर गोली चला दी। ठाणे क्राइम ब्रांच ने प्रोडक्शन वारंट के आधार पर शाम साढ़े पाँच बजे तलोजा जेल से आरोपी शिंदे को उसकी पत्नी द्वारा दर्ज किए गए नए मामले में हिरासत में लिया। उसे जाँच के लिए ठाणे ले जाया जा रहा था। जब वाहन मुंब्रा बाईपास के पास पहुँचा तो शिंदे ने वाहन में सवार एक अधिकारी की रिवॉल्वर छीन ली और दो से तीन राउंड फायर कर दिए, जिससे अधिकारी घायल हो गया। जवाब में दूसरे अधिकारी ने शिंदे पर गोली चला दी, जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गया। महाराष्ट्र के ठाणे ज़िले के बदलापुर कस्बे में स्कूल के शौचालय में शिंदे द्वारा कथित तौर पर दो नाबालिग लड़कियों का यौन उत्पीड़न किए जाने के बाद पिछले महीने सड़कों और स्थानीय रेलवे स्टेशन पर बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन हुए थे। स्कूल ने 23 वर्षीय शिंदे को 1 अगस्त को अपने शौचालयों की सफ़ाई के लिए अनुबंध के आधार पर नियुक्त किया था, लेकिन ज्वाइन करने के 10 दिनों के भीतर उसने कथित तौर पर अलग अलग दिनों में दो लड़कियों का यौन उत्पीड़न किया। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने ठाणे पुलिस आयुक्त को बदलापुर पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक, सहायक उपनिरीक्षक और हेड कांस्टेबल को तुरंत निलंबित करने का आदेश दिया, जिन्होंने बदलापुर की घटना के शुरुआती चरण में कार्रवाई में देरी की थी। स्कूल प्रबंधन ने इस घटना के लिए प्रिंसिपल, एक क्लास टीचर और एक महिला अटेंडेंट को निलंबित किया है। तीन सितंबर को बॉम्बे हाई कोर्ट ने पुलिस से कहा कि वो ठोस मामला बनाए और जनता के दबाव में जल्दबाजी में चार्जशीट दाखिल न करे।